हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ कक्षा बारहवीं का rbse board का इतिहास का history का पेपर भाई। चलिए शुरू करते हैं भाई। तो फर्स्ट भाई, सिंधु सभ्यता का स्थल बनावली निम्न में से किस राज्य में स्थित है? इसका है ब राजस्थान। सेकंड, किस राज्य को प्राचीन काल में मगध कहा जाता था? ब बिहार को। तीसरा, हस्तिनापुर का उत्खनन कार्य किस पुरातत्ववेत्ता द्वारा किया गया? स बी बी लाल। चौथा, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह कहाँ स्थित है? द दिल्ली में। हम्पी को राष्ट्रीय स्थल के रूप में मान्यता कब मिली? ए उन्नीस सौ छिहत्तर। विजयनगर साम्राज्य में सेना प्रमुखों को क्या कहा जाता था? ब नायक। आईने अकबरी की पुस्तक का लेखक कौन था? ए अबुल फजल। मुगल वंश का अंतिम शासक कौन था? ब बहादुर शाह जफर। अंग्रेजों द्वारा अवध का अधिग्रहण किस वर्ष किया गया? स अठारह सौ छप्पन। प्रांतीय संसदों के गठन के लिए पहली बार चुनाव कब कराए गए? द उन्नीस सौ सैंतीस। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ए रॉयल इंडियन नेवी के सिपाहियों का विद्रोह कब हुआ? ब उन्नीस सौ छियालीस। आगे रिक्त स्थान। चाणक्य मौर्य शासक चंद्रगुप्त मौर्य के मंत्री थे। शक शासक रुद्रदामन द्वारा सुदर्शन झील सरोवर का जीर्णोद्धार कराया गया। इब्न बतूता के यात्रा वृत्तांत का रिहला वृत्तांत का नाम रिहला रिहला है। शेख निजामुद्दीन औलिया के अनुयायी उन्हें भाई कई नाम से पुकारते थे। महबूब इलाही, सुल्तान उल मशेख, कुतुब दिल्ली, दो तीन नाम थे भी उनके। सतारह सौ छप्पन में बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला ने कलकत्ता पर आक्रमण किया। आगे अभी लघुत्तरात्मक प्रश्न, कैबिनेट मिशन को भारत क्यों भेजा गया? ब्रिटिश सरकार से भारतीय नेतृत्व को शक्तियों के हस्तांतरण पर चर्चा करने के उद्देश्य से कैबिनेट कैबिनेट मिशन भारत आया। इसका उद्देश्य भारत की एकता की रक्षा करना व उस, उसकी स्वतंत्रता प्रदान करना है। उन्होंने भारत को क्या भी सत्ता हस्तांतरित करनी थी। महात्मा गांधी ने दलित जातियों के लिए पृथक निर्वाचन की मांग का विरोध क्यों किया?
दरअसल 1932 में अंबेडकर ने दलितों का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व बढ़ाने के लिए एक प्रस्ताव रखा। इसके तहत सीटों के बजाय दलितों को अपना प्रतिनिधि अलग से चुनकर, यानी कि सेपरेट इलेक्टोरेट द्वारा भेजने की व्यवस्था सुझाई सुझाई, यानी कि बिना वोटों के सीधा अपने मतलब कार्यकर्ता को चुनकर और सीधा भेजा जाए। लेकिन गांधी जी ने इसका विरोध किया क्योंकि यह लोकतंत्र के विरुद्ध था भाई, इसलिए विरोध किया। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में क्या प्रावधान किए गए हैं? इसके अंतर्गत राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने से उत्पन्न संकटकालीन परिस्थितियों से निपटने के लिए प्रावधान किया गया है। आगे चलते हैं, भारतीय संविधान निर्माण में किन दो प्रशासनिक अधिकारियों का महत्वपूर्ण योगदान रहा? तो पहला था भाई B N Rao, K N Munshi और उसके अलावा गोपाल स्वामी अयंगर, डी बी खैतान और खैतान के बाद थे टी टी के कृष्णाचारी को जगह दी गई थी। सिंधु घाटी सभ्यता के निवासियों के लिए सेलखड़ी पत्थर की क्या उपादेयता थी? सेलखड़ी पत्थर से क्या अभी सिंधु घाटी सभ्यता में मोहरें बनाई जाती थी। दूसरा, इससे औजार भी बनाए जाते थे। तीसरा, शिल्पकला में भी सेलखड़ी पत्थर का प्रयोग होता था। 1920 के दशक में भारत में सांप्रदायिक तनाव के कोई दो कारण। सामाजिक आर्थिक निहित स्वार्थ तथा प्रक्रियावादी सांप्रदायिक शक्तियों ने भीषण रूप ले लिया था भाई। दूसरा, औपनिवेशिक वर्ग तथा सांप्रदायिक तत्व शक्तियों ने भीषण रूप ले लिया। इन्होंने अपनी आर्थिक नीतियों के लिए राष्ट्रीय आंदोलनों का विरोध किया था। प्रयाग प्रशस्ति की रचना किस भाषा में की गई है? इसकी रचना संस्कृत में हरिसेन ने की थी और यह इलाहाबाद का शिलालेख है जो समुद्रगुप्त द्वारा लिखाया गया था। नयनार कौन थे? भगवान शिव के भक्त संत थे भी। इनका उद्भव मुख्य दक्षिण भारत के तमिलनाडु में हुआ था। यह तिरसठ साधुओं का एक तरह का ग्रुप है भी जो छवीं से आठवीं शताब्दी में हुए थे। तालीकोटा के युद्ध का अन्य नाम क्या है? इसका अन्य नाम राक्षस तंगड़ी का युद्ध तथा बन्नीहट्टी का युद्ध है भी। इसमें विजयनगर साम्राज्य के क्षेत्र बीजापुर और गोलकुंडा शामिल थे। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसने की? विलियम जोन्स ने। गेटवे ऑफ इंडिया किस स्थापत्य शैली का उदाहरण है? गेटवे ऑफ इंडिया 1913 में इसकी नींव रखी गई। ये इंडो सरासेनिक वास्तुशिल्प कला का उदाहरण है और इसके मेहराबों में मुस्लिम स्थापत्य कला के नमूने भी देखने को मिलते हैं। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को श्री अमृतसर साहिब में।
आगे अभी पचास शब्द यानी कि पांच पांच पंक्तियों में उत्तर देना है। प्राचीन काल में चंडाल कौन होते थे? चंडाल भारत में व्यक्तियों का एक ऐसा वर्ग है जिसे नीच तथा अछूत माना जाता है। यह भारत में सबसे शोषित वर्ग है भाई। इन्हें शमशान पाल, डोम, शमशान कर्मी, मातंग आदि जातियों के नाम से जाना जाता है। इनका मुख्य कार्य शमशानों में मुर्दों का दाह संस्कार करना होता था। बौद्ध दर्शन की किन्हीं दो महत्वपूर्ण मान्यताओं का उल्लेख कीजिए कीजिए भाई। तो इनकी मानते हैं, एक तो चार सत्य है इनके भी, एक अष्टांगिक मार्ग, मध्यम मार्ग, दस शील और तर्क पर बल देते हैं भाई। छठा आत्मवाद, कर्मवाद, पुनर्जन्म, अहिंसा व अंतःकरण की शुद्धि और निर्वाण पर बल, ये इनकी मानते हैं भाई। पंच महाव्रत से आप क्या समझते हैं? जैन दर्शन के अनुसार जैन भिक्षुओं को महाव्रत, पांच महाव्रतों का पालन करना पड़ता है। पहला अहिंसा, दूसरा सत्य, तीसरा अस्तेय, चौथा अपरिग्रह और पांचवा ब्रह्मचर्य। स्तूप को परिभाषित कीजिए। स्तूप ईंटों या पत्थर के ऊंचे टीले के समान बने हुए गुंबदाकार स्मारक हैं। स्तूपों के में मध्य भारत में भोपाल के निकट सांची का स्तूप सबसे अधिक प्रसिद्ध है भाई। तो ये टीले के आकार के होते थे भाई। बर्नियर ने मुगलकालीन शहरों को शिविर नगर क्यों कहा? क्योंकि ये नगर अपने अस्तित्व के आधार पर राजकीय शिविरों पर निर्भर थे। यह नगर राजकीय दरबार के आगमन के साथ अस्तित्व में आते थे और दरबार के किसी अन्य स्थान पर चले जाने पर इनका लोप हो जाता था। इब्न बतूता से मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा कौन सी जिम्मेदारियां दी गईं? पहली जिम्मेदारी तो यह थी भी दोआब में कर की वृद्धि की जाए, दूसरा देवगिरी को राजधानी बनाना बनाया जाए, तीसरा सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया जाए, चौथा ईरान के खुरासान प्रदेश पर आक्रमण और पांचवा कराची अभियान शुरू करना। कृष्णदेव राय की किन्हीं दो विजयों का वर्णन कीजिए। पहला था भाई शिव समुद्रम, शिव समुद्रम का युद्ध और दूसरा रायचूर का युद्ध भाई, थोड़ा थोड़ा विस्तार में लिखना था। मंजिल आबादी और सिपह आबादी से आप क्या समझते हैं भाई? इनका संबंध, मंजिल आबादी का संबंध राजघराने से है भाई, और ये दोनों चीज़ें आईने अकबरी नामक पुस्तक के भाग लिखे भाग में लिखी हुई हैं भाई। और सिपह आबादी का संबंध नागरिक व सैन्य प्रशासन से संबंधित है।
अकबर के शासनकाल में भूमि का वर्गीकरण कितने भागों में किया गया, किन्हीं दो का उल्लेख कीजिए। तो चार भागों में भूमि का वर्गीकरण किया गया। पहला जब्ती प्रणाली, और इसमें क्या था, पोलज भूमि पर हमेशा खेती की जाती थी और परती नहीं छोड़ी जाती थी। दूसरा चाचर भूमि, इसको क्या भी चार पाँच पाँच वर्षों के लिए पाती छोड़ी जाती थी, यानी कि खेती नहीं की जाती थी चार पाँच वर्षों के लिए। अबुल फजल की हत्या कब और किसने की? 1602 में सलीम ने वीर सिंह बुंदेला के द्वारा इसकी हत्या करवाई, क्योंकि इसने अकबर की बहुत ज़्यादा प्रशंसा की थी। इस्तिमरारी बंदोबस्त के संबंध में सूर्यास्त कानून क्या था? इसका अर्थ था कि निश्चित तिथि तक सूर्य छिपने तक अगर जमींदारों द्वारा भुगतान करों का भुगतान नहीं किया गया तो उनकी जमींदारियों को नीलाम कर दिया जाता था। इसने जमींदारों के विशेषाधिकारों को समाप्त कर दिया था। पांचवा, संथाल विद्रोह के कोई दो कारण। पहला, भूमिकर अधिकारियों द्वारा उनके साथ दुर्व्यवहार करना और दूसरा, पुलिस की दमनकारी नीति। आगे, मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन के प्रस्तावों को स्वीकार अस्वीकार क्यों किया? इस तो कैबिनेट का मुख्य कार्य भारत को शांतिपूर्ण सत्ता हस्तांतरण करना था। मुस्लिम लीग भारत में रहना तो चाहती थी, परंतु संविधान में मुसलमानों को विशेष राजनीतिक संरक्षण की गारंटी चाहती थी। मुस्लिम लीग का यह तर्क था कि अंग्रेजों के चले जाने के बाद भारत हिंदू राष्ट्र में तब्दील हो जाएगा और मुसलमानों को अधिकारों से वंचित कर दिया जाएगा, इसलिए मुस्लिम लीग ने उनके प्रस्तावों को अस्वीकार कर दिया। आगे भी सौ शब्द यानी कि एक एक पेज वाले सिद्ध कीजिए कि औपनिवेशिक शहर नए शासकों की वाणिज्यिक संस्कृति को प्रतिबिंबित करते थे। आगे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में मौलवी अहमदुल्ला शाह के योगदान का उल्लेख कीजिए। तो हिंदू मुस्लिम एकता के पैरोकार मौलवी अहमदुल्ला के नेतृत्व में नाना साहेब खान बहादुर ने अंग्रेजों के साथ लड़ाई लड़ी भी। मुल्ला का मानना था कि सशस्त्र विद्रोह की सफलता के लिए लोगों का सहयोग आवश्यक है। इन्होंने बेलीगढ़ पर हमला किया था भाई। उन्होंने साहस व वीरता के साथ लड़ाई लड़ी तथा बेलीगढ़ से अंग्रेजों को पीछे धकेल दिया। आगे अभी कबीर जी के मुख्य उपदेशों का वर्णन कीजिए। तो उन्होंने बहुदेववाद व मूर्तिवाद का खंडन किया, एकेश्वरवाद का सिद्धांत दिया भाई, नाम सिमरन पर बल दिया। इन्होंने परमात्मा को निराकार बताया तथा बताया कि परमात्मा एक है, लोग अलग अलग नामों से उन्हें पुकारते हैं। निंदा चुगली से परहेज करने तथा मन की स्वच्छता पर बल दिया। ब्राह्मणवाद का भी विरोध किया। सत्कर्म करते हुए परमात्मा का नाम जपने पर बल दिया।
आगे अभी मेगस्थनीज द्वारा उल्लेखित मौर्यकालीन सैन्य शासन प्रशासन का वर्णन कीजिए। तो उसने शासन का प्रबंध तीस सदस्यों का एक मंडल करता था, पांच पांच सदस्यों की छह समितियां बनाई थी भी उसने। ठीक है जी, एक विशाल सेना का संगठन किया उसने, जिसमें छियालीस लाख पैदल, तीस हजार घुड़सवार, छत्तीस हजार हाथी सवार, चौबीस हजार रथ सवार सैनिक थे भी। उसके पास एक जल सेना भी थी और पांच पांच सदस्यों की छह समितियां इनका प्रबंध संभालती थी। ये समितियां जल सेना, थल सेना, रसद पैदल सेना, अश्वारोही सेना तथा हाथी सेना आदि सभी का प्रबंध करती थी। आगे अभी निबंधात्मक प्रश्न यानी कि ढाई ढाई सौ शब्दों में दो दो पेजों में उत्तर देना भाई। तो पहला, सिंधु घाटी सभ्यता के गृह स्थापत्य कला पर प्रकाश डालिए। भवनों में पक्की व निश्चित आकार की ईंटों तथा लकड़ी का प्रयोग किया जाता था। भवन के बीच बरामदा बनाया जाता था। जल मल आदि निकास की उचित व्यवस्था थी। पक्की नालियां तथा पक्की सड़कें बनी हुई थीं। और इसके अथवा में है मोहनजोदड़ो के विशाल स्नानागार की बनावट पर व महत्व पर प्रकाश डालिए। तो मोहनजोदड़ो के स्नानागार का तल पक्की ईंटों से बना था। इसके अंदर जाने के लिए पक्की सीढ़ियां बनी हुई थी। इसकी लंबाई उनतालीस फीट तथा चौड़ाई तेईस फीट व गहराई आठ फीट थी। इसके चारों तरफ कोठरियों से युक्त बरामदे बने हुए थे। जल भरने व निकालने के लिए नालियों की उचित व्यवस्था थी। धार्मिक प्रयोजनों हेतु यह काम में लाया जाता था। थोड़ा विस्तार से लिखना था। असहयोग आंदोलन का मूल्यांकन कीजिए। जलियांवाला बाग हत्याकांड तथा ब्रिटिश सरकार की अत्याचारपूर्ण नीति के कारण 1920 में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन शुरू किया था भाई। ये भी कम से कम दो पेजों में लिखना था। आगे चलते हैं, इसके अथवा सिद्ध कीजिए कि स्वतंत्रता बाद के महीने महात्मा गांधी के जीवन के श्रेष्ठतम क्षण थे। दो पेजों में उत्तर देना था भाई। आगे भी भारत के रेखा मानचित्र में निम्नलिखित ऐतिहासिक स्थलों को अंकित कीजिए। तो गुजरात एक राज्य है भाई, जो राजस्थान के निचली तरफ पड़ता है भाई। और कलकत्ता पश्चिम बंगाल की राजधानी है। बनारस उत्तर प्रदेश में है। झांसी मध्य प्रदेश में पड़ता है। और दिल्ली जो भारत की राजधानी बिल्कुल सेंटर में है। इसके अथवा में भारत के रेखा चित्र मानचित्र में निम्नलिखित ऐतिहासिक स्थलों को अंकित कीजिए। बम्बई महाराष्ट्र की राजधानी है भी। आगरा उत्तर प्रदेश में पड़ता है। कटक उड़ीसा में है। अहमदाबाद गुजरात की राजधानी है। और मेरठ उत्तर प्रदेश में पड़ता है भाई। तो गाइस ये हो गया आपका पेपर पूरा। आई होप आपको बहुत अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।